भरश्टाचार निरोधक ब्योरो यानिकी ACB ने आज सुभा सिरोही के जिलारस्वत अधिकारी मोहनलाल देव को 40,000 रुपे के रिश्वत लेते हुए गरफतार किया है जिले के राशन दुकानदारों के पदाधिकार पत्र निलंबित करने की धमकी देकर वो 4,000,000 रुपे की रिश्वत की पहली किष्ट ले रहा था सरकेट हाउस में रिश्वत लेते ACB ने उसे दबोच लिया अलिस्थान राजी अधिकरित राशन विकरेता आयो नियोजक संग की सिरोही शाखा के जिला अध्यक्ष मुकेश कुमार अगलवार ने ACB में शिकायत दर्च कराई थी कि सिरोही जिले के 5 तहसीलों में 400 राशन विकरेता हैं और रसाधिकारी मोहनलाल ने इन दुकानों के प्राधिकार पत्र निलंबत करने की धमकी दे कर प्रती दुकानदार से एक एक हजार रुपे कतरत कर कुल 4 लाख रुपे की मांगी है शिकायत के सत्यापन के दौरान मोहनलाल ने मुकेश कुमार से एक बार फिर प्रती दुकानदार एक एक हजार रुपे की मांग की और साथ ही आज सुभा 4 लाख रुपे की पहले किष्ट के साथ मुकेश कुमार 40,000 रुपे लेकर सरकेट हाउस में ठहरे मोहनलाल के पास मोचे उनके 40,000 रुपे थामते ही जाला और ACB के उप अधिक शक अनराज के नित्रतु में पहले से तयार ACB की टीम ने उन्हें रंगे हातों पकड़ लिया उनके जेब से 40,000 रुपे बरामत कर लिया और उसके बाद उन्हें ग्रफतार कर लिया